दोस्तों, पंजाब की जीत के हीरो रहे shashank singh से मुकाबले के बाद मिलकर उनकी बेहतरीन बल्लेबाजी की तारीफ करती दिखीं पंजाब की मालकिन Preity Zinta. जी हां दोस्तों, गुजरात और पंजाब के बीच खेले गए आईपीएल के सत्तरहवें मुकाबले में जब गुजरात की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पंजाब को 200 रनों का टारगेट दिया तो इतने बड़े टारगेट को चेज करने आए शिखर धवन मात्र एक रन बनाकर आउट हो गए और 80 रन जाते जाते पंजाब के चार और बड़े बल्लेबाज आउट हो गए, जिसके बाद यहां से पंजाब का जीतना बहुत मुश्किल लग रहा था। लेकिन दोस्तों, आज इंपैक्ट खिलाड़ी के रूप में आए shashank singh सर पर कफन बांधकर और कसम खाकर आए थे कि वो आज अपनी टीम को जीत दिलाकर ही दम लेंगे। दोस्तों, जब ये बल्लेबाज मैदान पर आया तो आते ही बड़े-बड़े शॉट लगाना चालू कर दिया और देखते ही देखते इस बल्लेबाज ने महज 26 गेंदों में अपनी 50 पूरी कर ली और अंत तक बल्लेबाजी करते हुए 61 रनों की नाबाद पारी खेलकर पंजाब को एक ऐसा हारा हुआ मुकाबला जिताया कि खुद इनकी बल्लेबाजी पर फिदा होकर पंजाब की मालकिन Preity Zinta मैदान में इस बल्लेबाज से मिलने चली आई, जहां पर उन्होंने shashank singh से मुलाकात की, उनकी बेहतरीन बल्लेबाजी की तारीफ की। सच में दोस्तों, जिसने भी इस match को देखा होगा वो आज जरूर shashank singh की बल्लेबाजी का दीवाना हो गया होगा। लेकिन दोस्तों, क्या इस साल शिखर धवन अपनी कप्तानी में पंजाब को प्लेऑफ में पहुंचा पाएंगे या नहीं? कमेंट में जरूर लिखें।